हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल सीमा कुकिंग पे अस में फिर से एक फूड प्रोडक्ट का रिव्यू करने वाली हूं आसे मेरे पास सुधा का पेरा इप्रोपेर्टेरियल फूड जो कि इसका प्राइज अगर आप चानना चाहोगे तो यहां पे मंसिन किया हु प्राइड ऑफ बिहार यहार में बनाया जाता है और यहां पे आप देख सकते हो पेरा बहुत अच्छी क्वाल्टिक है सुधा मतलब की डाइडी प्रोडक्ट है मतलब की डाइडी सुधा रेडी जहां भी होती है आपको यह मिल जाने वाला है रेडी टू इट स्वीट इस सब चीजें दी हुई है जिसे बनाया गया है और यहां पर मेंसन किया हुआ है कितना ग्राम है तो यह 100 ग्राम आपको 48 रुपीज में मिल जाता है इस्टोर इन अक्लू कूल एंड्राइड प्लेस तो और अगर आप कुछी सीज में रख रहे हैं तो एर टाइड कंटेनर में इसे रख दीजेगा और कूल ऐसे मतलब की ठंडी जगह पर रखना है लेकिन वह सुखा जगह होना चाहिए फ्रिज में भी रख सकते हो आराम से तो यहां पर मतलब की पोल्तिन टाइप का सुधा का दिया हुआ है यहीं से खुल जाता है अगर आप कहीं बाहार जा रहे तो पहल quoting कुटोड में होता है लेकिन quantity घटते जाती है तो यह तो यहां पर टेप जैसा लिया था यह खुली नहीं रहा था तो मैंने मने की मदत ली अगर बात करते हैं रेसिंग के बारे में तो आपको इसका इसका तेस्ट काफी अच्छा लगेगा क्रिमी टाइप का टेश्ट आता है खाने में काफी अच्छा लगता है तो अगर आप अकेले इसे खतम कर सकते हैं क्योंकि काफी कम है और 6 और 10 देने वाले हो क्योंकि मुझे ये बश्चपन से पसंद है गाइस मुझे काफी अच्छा लगता है सुधा कि मैं ज्यादा तरफ यूज करती हूं खाने के लिए जैसे कि पेड़ा हो गया और सबसे फेवरेट है मेरा अमूल लसी और अमूल लसी बहुत पसंद है और एक आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अच्छा लगत विडियो को लाइक कर दीजे आगर आपने से कभी त्राय कर आए तो कमेंस करके बताएएगा अगर चैनल पर निए हो आए होंगे चानल को सेर कर दीजेगा मैं मैं मिलते हूं नेक्स वीडियो में तब तक कि लिए टे